दोस्तों, वीडियो के तीसरे एपिसोड में आपका स्वागत है। अभी तक आप गुजरात हवेली तक आ चुके हैं। ये जो दिख रहा है अपनो घर है। इससे पहले नरसिंहपुर में हाईवे के पास क्या-क्या है उसके बारे में संक्षिप्त जानकारी दे चुके हैं, जैसे बाबा बुधनाथ मंदिर, Bajaj motor limited, sky view business park, Delhi Mumbai under construction highway, Suzuki motor bike company. इस रास्ते से गुजर रहे हैं वो है दिल्ली जयपुर हाईवे का सर्विस रोड। और ये जो आप वाल दिख रहा है, घास से बनी हुई दीवार, ये अपनो घर वाटर पार्क का दीवार है। दीवार के उस तरफ अपनो घर है। ऊंची इमारत के बगल में नारायणा स्कूल है। वैसे तो वाटर पार्क सभी दिन खुला रहता है, लेकिन गर्मी के दिनों में कुछ ज़्यादा ही आनंददायक होता है। सुबह से शाम तक आप यहाँ वाटर पार्क के आनंद ले सकते हैं। अब जो दिख रहा है आपको, ये है अपनो घर का कार पार्किंग। यहाँ पे बहुत सारी गाड़ियों पार्क कर सकते हैं। और सामने जो इमारत दिख रही है, अपनो घर का इमारत है। इसके पीछे बहुत सारे झूला वाटर पार्क है, जहाँ पे बड़े और बच्चे आनंद ले सकते हैं। ये एंट्री गेट है और ये अपनो घर का बोर्ड। अपनो घर वाटर पार्क ही नहीं, मोटेल, रेस्टोरेंट, बैंक्वेट हॉल है, कुल मिलाकर फोर इन वन। और ये जो पीले आयरन घेरा दिख रहे हैं, ये है सीएनजी हाई प्रेशर पाइपलाइन। यहाँ से हाईवे के किनारे जितने भी सीएनजी पंप है उसमें गैस की सप्लाई होती है। और ये दूसरा अपनो घर का बोर्ड, इसके पीछे बैंक्वेट हॉल। अपनो घर बैंक।
शादी विवाह पार्टी के लिए बुक कर सकते हैं।
दूसरा जो दिख रहा है बहुत बड़ी अंडर कंस्ट्रक्शन इमारत है, जिसमें कंस्ट्रक्शन का काम अभी चल रहा है। अब हम शिकोहपुर में आ चुके हैं। अंडर कंस्ट्रक्शन इमारत शिकोहपुर में है। अब शिकोहपुर का एंट्री गेट दिखेगा, सिद्धार्थ तीर्थ स्थल। यहाँ से 700 मीटर दूर पे, पे जैन मंदिर है, जो बहुत ही भव्य है।
अब जो दिख रहा है आपको बसंत ढाबा है। बसंत ढाबा का छोटा ब्रांच, इससे बड़ा सिद्धरावली में है, जो बिलासपुर से एक किलोमीटर आगे है। ये रहा मंदिर, छोटा सा है, और ये इंडियन ऑयल का पेट्रोल पंप। शिकोहपुर का स्कूल, सरकारी स्कूल है ये। दोस्तों, अब जो दिख रहा है एलान ग्रुप का टावर है। इसके अंदर शॉपिंग मॉल, दुकान, ऑफिस और पीवीआर सिनेमा है। कोविड पेंडेमिक होने के कारण यह अभी तक चालू नहीं हो सका। इमारत बनके पूरी तरह तैयार है। गोदरेज फ्रंटियर का आवासीय अपार्टमेंट, इंडियन ऑयल का petrol pump. Godrej Frontier luxurious apartment है। राव होटल, हिंदुस्तान पेट्रोलियम का पेट्रोल पंप, मैकडोनाल्ड का रेस्टोरेंट दिख रहा है आपको ये। अब हम रामपुरा से गुजर रहे हैं। थोड़े देर बाद मानेसर पहुंचेंगे। सामने जो दिख रहा है वो बूस्टेज टावर है, बनकर पूरी तरह तैयार है। सामने जो दिख रहा है आपको आईएमटी मानेसर है। यहाँ पे मारुति, होंडा, सैमसंग जैसी बड़ी ब्रांड कंपनियाँ हैं। साथ में the international centre for automotive technology iTech है। यहाँ से ऑटोमोबाइल की सभी इंजनों को प्रमाण पत्र दिया जाता है, जैसे B S one, B S two, B S three, B S four, B S six, यहीं से प्रमाण पत्र दिया जाता है। भारत सरकार की ऑटोमोटिव क्षेत्र की एक अग्रणीय विश्व स्तरीय परीक्षण, प्रमाणन, अनुसंधान एवं विकास सेवा देने के लिए प्रतिबद्ध संस्थान है। अभी हम मानेसर सेक्टर वन से गुजर रहे हैं। ये जो आपको दिख रहा है मानेसर सेक्टर वन है और मानेसर सेक्टर वन के फ्लाईओवर पे है और यहाँ पे जाम लगी हुई है। आज का वीडियो हम यहीं पे समाप्त करेंगे। आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें। धन्यवाद। आगे का वीडियो हम अगले वीडियो में जल्द ही आप देखेंगे।